ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। श्रीमद्भागवत महापुराण दशमः स्कंदः पूर्वार्धः अथ प्रथमोऽध्यायः। भगवान के द्वारा पृथ्वी को आश्वासन, वासुदेव देवकी का विवाह और कंस के द्वारा देवकी के छह पुत्रों की हत्या। श्लोक पहला। श्री राजोवाच कथितो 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 वंश वंश विस्तारो विस्तारो भवता भवता सोम सूर्ययोः सोम सूर्ययोः राज्ञां चोभय राज्ञां चोभय वंश्यानां वंश्यानां चरितं चरितं परमाद्भुतं परमाद्भुतम। यहाँ आधा द है और भा में छोटी उ की मात्रा है। परमाद्भुतम। कथितो वंश विस्तारो भवता सोम सूर्ययोः राज्ञां चोभय वंश्यानां चरितं परमाद्भुतम्। श्रीराजोवाच। कथितो वंशविस्तारो भवता सोमसूर्ययोः राज्ञां चोभयवंश्यानां चरितं परमाद्भुतम्। शब्दार्थ देखते हैं। श्री राजोवाच, राजा परीक्षित ने कहा, कथितम पहले की वर्ण, पहले ही वर्णित हो चुका है। जो वंश विस्तार मतलब वंश का विस्तार से वर्णन, भवता आपके द्वारा, सोम सूर्य योः मतलब चंद्रदेव तथा सूर्यदेव के, राज्ञा मतलब राजाओं का, च मतलब तथा, उभय मतलब दोनों, वंश्यानाम वंश के सदस्यों का, चरितम चरित्र, परम मतलब श्रेष्ठ, अद्भुतम तथा अद्भुत।
राजा परीक्षित ने कहा, हे प्रभु, आपने चंद्रदेव तथा सूर्यदेव दोनों के वंशों का, उनके राजाओं के महान तथा अद्भुत चरित्रों सहित विशद वर्णन किया है। तात्पर्य देखते हैं। नवम स्कंद के अंत में चौबीसवें अध्याय में शुकदेव गोस्वामी ने कृष्ण के कार्यकलापों का सार दे दिया है। उन्होंने बतलाया कि कृष्ण किस प्रकार धरती का बोझ कम करने के लिए स्वयं प्रकट हुए थे, किस तरह उन्होंने गृहस्थ के रूप में लीलाएं की और किस तरह जन्म के तुरंत बाद उन्हें उनकी ब्रजभूमि लीला में ले जाया गया। परीक्षित महाराज कृष्ण भक्त होने के कारण भगवान कृष्ण के विषय में और अधिक सुनना चाह रहे थे, इसलिए कृष्ण के विषय में कथा कहते रहने तथा विस्तृत जानकारी देने के लिए प्रोत्साहित करने की दृष्टि से उन्होंने शुकदेव गोस्वामी का आभार प्रकट किया कि उन्होंने कृष्ण के कार्यकलापों का संक्षिप्त वर्णन प्रस्तुत किया है। शुकदेव गोस्वामी ने कहा था, लीला पुरुषोत्तम भगवान कृष्ण वासुदेव के पुत्र के रूप में प्रकट हुए, किंतु वे तुरंत ही अपने पिता का घर छोड़कर वृंदावन चले गए, जिससे वहां अपने विश्वस्त भक्तों के साथ अपने स्नेहमय संबंधों का विस्तार कर सकें। उन्होंने वृंदावन में अनेक असुरों का वध किया और बाद में वे द्वारका चले गए, जहां उन्होंने वैदिक विधि के अन-, से अनेक पत्नियों के साथ विवाह किया, जो स्त्री रत्ना थीं। उनसे सैकड़ों पुत्र उत्पन्न किए और गृहस्थ जीवन के नियमों की स्थापना करने के लिए अपनी पूजा हेतु अनेक यज्ञ संपन्न किए। यदुवंश सोम अर्थात चंद्रदेव से चले आ रहे कुल से संबंधित था। यद्यपि ग्रहों की ऐसी व्यवस्था है कि सूर्य चंद्र से पहले आता है, किंतु परीक्षित महाराज ने चंद्रवंश अर्थात सोमवंश को अधिक सम्मान दिया, क्योंकि चंद्र से चले आ रहे यादव वंश में कृष्ण अवतीर्ण हुए थे। दो पृथक क्षत्रिय राजवंश हैं, चंद्र ग्रह के राजा से चला आने वाला वंश तथा सूर्य ग्रह के राजा से चला आने वाला वंश।
जब भी भगवान अवतीर्ण होते हैं तो सामान्यतः वे क्षत्रिय वंश में प्रकट होते हैं, क्योंकि वे धर्म के सिद्धांतों तथा सत्यमय जीवन की स्थापना करने आते हैं। वैदिक प्रणाली के अनुसार क्षत्रिय वंश मानव जाति का रक्षक होता है। जब भगवान श्री रामचंद्र के रूप में प्रकट हुए तो वे सूर्य देवता से चले आ रहे सूर्य वंश में अवतरित हुए थे, किंतु जब वे कृष्ण के रूप में प्रकट हुए तो वे चंद्र देवता से चले आ रहे यदुवंश में अवतीर्ण हुए। श्रीमद्भागवतम के नवम स्कंद के चौबीसवें अध्याय में यदुवंशी राजाओं की लंबी सूची दी हुई है। सोमवंश तथा सूर्यवंश के सारे राजा महान तथा शक्तिशाली थे और महाराज परीक्षित ने सबकी बड़ी प्रशंसा की थी। फिर भी वे सोमवंश के विषय में और अधिक सुनना चाह रहे थे, क्योंकि इसी वंश में कृष्ण अवतीर्ण हुए थे। ब्रह्म संहिता में भगवान श्री कृष्ण के परम धाम को चिंतामणि धाम कहा गया है। इस धरा पर वृंदावन धाम उसी धाम का प्रतिरूप है। जैसा कि भगवत गीता में कहा गया है, वैकुंठ लोक में एक अन्य नित्य प्रकृति होती है, जो व्यक्त तथा अव्यक्त पदार्थ से परे होती है। व्यक्त जगत को अनेक नक्षत्रों तथा ग्रहों तथा चंद्रमा तथा सूर्य के रूप में देखा जा सकता है, किंतु इसके परे अव्यक्त है, जो देहधारियों के लिए अदृश्य होता है। इस अव्यक्त पदार्थ के परे आध्यात्मिक लोक है, जिसे भगवत गीता में परम तथा नित्य कहा गया है। इस लोक का कभी संहार नहीं होता। यद्यपि भौतिक प्रकृति का बारंबार सृजन तथा संहार होता है, किंतु आध्यात्मिक प्रकृति शाश्वत रहती है। श्रीमद् भागवत के दशम स्कंध में उस आध्यात्मिक प्रकृति, उस आध्यात्मिक जगत का वर्णन वृंदावन, गोलोक वृंदावन या व्रज धाम के रूप में हुआ है। नवम स्कंद के उपर्युक्त श्लोक जातो गतः पितृगृहाद का विस्तृत वर्णन इस दशम स्कंध में मिलेगा।